अब खबर है दिग्रस से। कोविड केयर सेंटर से लगातार कोरोना पॉजिटिव से निगेटिव हो रहे लोगों की घर वापसी को देखते हुए ऐसा लग रहा है जैसे जल्दी कोरोना संक्रमण की भी घर वापसी अब तय है। रविवार को 5 मरीजों ने पॉजिटिव से निगेटिव का सफर तय कर कल तक के 26 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या को 21 पर पहुंचा दिया है। वहीं रविवार की दोपहर लाख रायजी में हुई रैपिड एंटीजन टेस्ट के 75 नतीजे भी निगेटिव आए हुए हैं।
इस समय देश के विभिन्न राज्यों सहित कई गांव और शहरों में जारी कोरोना संक्रमण का फैलाव अपनी रफ्तार बनाए हुए है। ऐसे में यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील की अगर बात की जाए तो यहाँ फिलहाल कोरोना संक्रमण का फैलाव एक तरह से बैकफुट पर दिखाई दे रहा है। लेकिन इस बीच खबर मिली है कि यवतमाल में उपचार के लिए पिछले दिनों दाखिल हुई दिग्रस के शिवाजी नगर निवासी एक महिला की मौत हो चुकी है। बहरहाल पिछले हफ्ते यहाँ कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बयासी दर्ज की गई थी, जिस वजह से जिला और स्थानीय प्रशासन की किरकिरी बढ़ गई थी। ऐसे में बीते बुधवार को 44 मरीजों ने निगेटिव में तब्दील होकर जब घर वापसी की, तब से लेकर अब तक कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या में गिरावट देखी जा रही है। रविवार को दिग्रस कोविड केयर के मैनेजर डॉक्टर अभय गोविंदवार ने INBCN को बताया कि रविवार को अंबिका नगर के दो और लाख रायजी गांव की तीन लोग पॉजिटिव से निगेटिव हुए हैं। ऐसे में शनिवार को कोरोना मरीजों का आंकड़ा 26 था, अब जो घटकर 21 हो चुका है। इतना ही नहीं, दिग्रस कोविड केयर के डॉक्टरों ने लाख रायजी में कैंप लेकर करीब 75 लोगों की स्वैब टेस्ट कराई थी। रैपिड एंटीजन टेस्ट के जरिए किए गए इस टेस्ट में 75 में से सभी 75 रिपोर्ट्स निगेटिव आई है। कुल मिलाकर कल तक कोरोना संक्रमण का बढ़ता दायरा अब सिकुड़ने लगा है, जो कि नागरिकों के स्वास्थ्य की दृष्टि से बेहद खुशी की बात है, जिसका श्रेय स्थानीय प्रशासन की मुस्तैदी, कोविड योद्धाओं की मेहनत और नागरिकों की सूझबूझ को जाता है। हालांकि आगामी समय में भी हमें प्रशासन के साथ अच्छा तालमेल और सहयोग बनाए रखने की आवश्यकता है। इसके साथ ही खुद की और अपने परिवार की सुरक्षा के लिए सतर्क रहकर डब्ल्यू एच ओ द्वारा निर्देशित नियमों का जिम्मेदारी के साथ हमें पालन करना जरूरी है, ताकि दिग्रस और तहसील परिसर में कोरोना अपनी जड़ें फैला न सके। INBCN NEWS के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।